दान्स रिहलसल के लिए पहुचे अंकित से क्यूं मांगी है आखिर सुम्बुल और शिवने माफी क्या कुछ हुआ है फिनाले में क्या डीटेल्स निकल कर सामने आ रही है सेट से क्या अपडेट आ रही है बताएंगे आपको यहां पर हम टीवी धमाका की इस खास रिपोर्ट में बहुत स्वागत है आपका टीवी धमाका पर और यहां अभी आपके लिए एक बड़ी अपडेट लेकर हम हाजर है अंकित कुपता जो फिनाले में रिहलसल के लिए पहुँचे हैं डांस परफॉमेंस के लिए जैसे हमने आपको बताया ही था अंकित और प्रियंका का साथ में एक डांस परफॉमेंस होने वाला है और इसी की रिहलसल के लिए अंकित घर के अंदर पहुँचे जब वो घर के अंदर पहुँचे तो शिव और सुम्बूल ने आखिर क्यों अंकित से माफी माँगी किस बात की माफी माँगी है आपको बताएं उससे पहले अगर आपने नहीं किया है अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दीजे ताकि ऐसी ही अपडेट साब से बिल्कुल भी मिसना हूँ दोस्तों अंकित का bond सुम्बल के साथ घर में काफी अच्छा था और शिव के साथ भी उनका bond को जितना खराब नहीं था हाँ ये और बात है कि involvement और non involvement को लेकर अक्सर ही दोनों की बीच बहस या argument कहेंगे हुए थे लेकिन bond कोई खराब इतना नहीं था शिव के साथ भी पर यह पर क्या हुआ है अब क्यूं अंकित से माफी मांगते हुए नजर आए हैं शिव और सुम्बल वो इसलिए क्यूंकि अंकित गुपता जब घर से गए थे उस वीक साफ तोर पर सारे घरवालों ने प्लान किया था उन्हें eliminate करने का मंडली तो थी ही इसमें शामिल मंडली के स अर्चना गौतम भी आकर शामिल हो गई थी और कोइंसिडेंसली उस हफते वोटिंग लाइन्स ओपिन नहीं थी मेकर्स ने बड़ी चाल चलकर अंकित गुपता को घरवालों के वोट के आधार पर ही eliminate करवाया था और इसी बात को लेकर अब सुम्बुल और शिव माफी मां शिव और सुम्बुल ने अंकित से जब ये तीनों मिले दोबारा से बिग बॉस के घर में और एक तरह से माफी मांगते हुए नजर आए शिव और सुम्बुल अंकित से उन सारी बातों के लिए जो कभी भी उन्होंने अंकित के खिलाफ बोली या elimination के दौरान जो कुछ भी हुआ था उस मात के लिए इन दोनों ने अंकित से माफी मांगी है अंकित गुपता इस वक्त कलर्स के ही एक शो में नजर आने वाले हैं जुनूनियत नाम से इस शो में अंकित नजर आने वाले हैं जल्दी ही प्रियंका चहर चौधरी के पास भी बहुत सारे assignments हैं जो बाहर को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए